हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है ये सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। और यकीनन आप लोगों ने ऑफलाइन में मुझे बहुत प्यार दिया, जो इज़्ज़त जो शोहरत मुझे मिली वो आप लोगों के बदौलत ही मिली। अगर आप स्टूडेंट्स हमें इतने प्यार नहीं देते तो यकीनन सी बात है कि आज हम हमें ना तो उतनी शोहरत मिलती ना उतनी इज़्ज़त मिलती। तो जो आपने ऑफलाइन में दिया मुझे पूरा यकीन है कि वही चीज़ आप ऑनलाइन में भी देंगे। दोस्तों चूँकि ये मेरा पहला वीडियो आज मैं शूट कर रहा हूँ तो यकीनन सी बात है कि मेरे अंदर बहुत सारी कमियाँ होंगी, तो मैं चाहता हूँ कि आपके कमेंट्स आपके एडवाइस मुझे मिलें। यकीनन आपके कमेंट्स और आपके एडवाइस के बिना ना तो हम ग्रो करेंगे ना हमारे यूट्यूब चैनल ग्रो कर सकते हैं। आज मैं एक बेहतर टीचर माना जाता हूँ सिर्फ आपकी बदौलत, लेकिन वो ऑफलाइन में, ऑनलाइन में, ऑनलाइन और ऑफलाइन में बहुत डिफरेंस है। तो आप कमेंट्स में सिर्फ अच्छी अच्छी बातें लिखो, ये मैं नहीं चाहता। जो भी कमी आपको नज़र आती है आप ज़रूर बताइए कि क्या आपको क्या दिक्कत हुई, क्योंकि मेरा मानना है कि ज़्यादा मीठा शरबत को शराब कर देती है, ज़्यादा मीठा शरबत को शराब कर देती है, और ज़्यादा मोहब्बत इंसान को ख़राब कर देती है। खैर ये तो अपनी अपनी बातें हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आज केमिस्ट्री का जो पहला चैप्टर रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, आज उस पर मैं इंशाअल्लाह डिटेल से चर्चा करूँगा और मुझे यकीन है कि आप मेरा पूरा साथ देंगे, भरपूर साथ देंगे। इस तरीके से ऑफलाइन में दिया है ऑनलाइन में देंगे। तो बिना विलंब किए आइए क्लास को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने पहले से ही देखिए कि लिख के रखा है, आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है, चैप्टर का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। तो चैप्टर का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएं। रासायनिक अभिक्रिया को समझने से पहले, चूँकि रासायनिक अभिक्रिया का संबंध रासायनिक परिवर्तन से होता है, तो मैंने आपको बेहतर तरीके से समझाने के लिए जो है मैंने आ, परिवर्तन शब्द को पहले मैंने लिया। परिवर्तन क्या होता है, परिवर्तन क्या चीज़ है? बदलाव जो हम अपनी ज़िंदगी में देखने को, हमें अपनी ज़िंदगी में देखने को मिलता है, हमारे आसपास देखने को मिलता है, तो यही बदलाव परिवर्तन है। फॉर एग्जाम्पल, आ, आप बच्चे थे, अभी आप किशोरावस्था में आ गए हैं, तो ये एक परिवर्तन है। पहले गांव में कच्ची सड़कें हुआ करती थी, अब पक्की सड़कें हुआ हो, होती हैं, तो ये भी एक परिवर्तन है। पहले अपने पास बहुत सारे बाल थे, अब थोड़े कंगाल हो गए इस मामले में, तो ये भी एक परिवर्तन है। तो दुनिया में परिवर्तन बहुत सारे देखने को मिलते रहते हैं। तो परिवर्तन दो तरह का होता है, एक भौतिक परिवर्तन, एक रासायनिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन उसको कहते हैं जो टेम्पररी होता है, अस्थायी होता है, और रासायनिक परिवर्तन उसको कहते हैं जो कि अस्थायी होता है। अभी मुझे एक स्टूडेंट ने पूछा कि सर, मैंने कहा कि भाई परिवर्तन जो है, भौतिक परिवर्तन जो है टेम्पररी और अस्थायी होता है, और रासायनिक परिवर्तन जो है अस्थायी होता है, यानी कि परमानेंट होता है। तो एक स्टूडेंट ने मुझे पूछा कि सर मेरी गर्लफ्रेंड जो है मुझे ना मैसेज कर दे, मैसेज का रिप्लाई देती है, ना मेरे कॉल का रिप्लाई कर देती है, मतलब बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो गया है सर, ये कैसा परिवर्तन है? मैंने कहा बेटा जब कुछ हो ही नहीं रहा है, बिल्कुल परमानेंट हो गया है। बोला हाँ सर परमानेंट हो गया है। तो मैंने कहा कि भाई ये तो रासायनिक परिवर्तन हो गया। जब रासायनिक परिवर्तन का अर्थ क्या होता है, एक नए पदार्थ, नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण हो गया। तो बेटा जो वो उनकी जो गर्लफ्रेंड जो थी पहले, वो अब नहीं रही, वो बदल चुकी है। रासायनिक परिवर्तन एक ऐसा परिवर्तन होता है जिसमें नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण होता है, और भौतिक परिवर्तन में किसी भी नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण नहीं होता। इसमें सिर्फ एक तरीके से रूप परिवर्तित होता है, इसमें अवस्था परिवर्तन देखने को मिलता है। जैसे पिघलना या गलना जब भी होता है, बर्फ़ आपका पिघल गया, पानी बन गया, तो ये एक भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि वहाँ नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण नहीं हुआ। अब कोई पूछेगा सर कैसे? अरे भाई बर्फ़ को भी खाओगे तो प्यास बुझ जाएगी और पानी को पियोगे तो भी प्यास बुझ जाएगी, दोनों प्यास बुझाने का काम कर रहा है। संघनन, संघनन का अर्थ होता है जैसे कि गैस से जो है द्रव का बनना, अर्थ जैसे जलवाष्प जो है पानी का रूप ले लेता है, तो इसको संघनन कहते हैं। क्वथन, बॉइलिंग, जहाँ जो है गैस, द्रव जो है गैस बन जाता है, तो इसमें आप ये समझ सकते हो पिघलना में कि ये ठोस से द्रव, संघनन में आपको गैस से द्रव, इसमें द्रव से गैस। वाष्पीकरण में आपको क्या होगा, वाष्पीकरण में भी यही होता है, द्रव से गैस ही होता है, बस थोड़ा सा दोनों में डिफरेंस है। ये किसी भी टेम्परेचर पर होता है, बस एक डिफरेंट टेम्परेचर पर होता है, इसको हम लोग क्वथनांक कहते हैं, मेल्ट बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। इवापोरेशन किसी भी, किसी भी टेम्परेचर पर हो जाता है। जमना, इसमें आपको द्रव से ठोस। और भौतिक परिवर्तन जो होता है वह आपको उत्क्रमणीय होता है। उत्क्रमणीय का मतलब क्या होता है, ये उलट जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, पानी से अगर बर्फ़ बना है तो बर्फ़ से पानी बन जाएगा, लेकिन ये अनुत्क्रमणीय होता है, यानी कि इरिवर्सिबल, ये नहीं आएगा। जैसे अगर कागज़ जो है जल करके राख बन गया, अब उस राख से हम कागज़ बनाना चाहेंगे तो नहीं होगा। अब दूध से दही बन गया है, अब हम सोचें कि फिर दही से दूध बने, नहीं होगा। और इसमें ऊर्जा की जो हानि या लाभ है ये ना के बराबर होता है, या कहिए कि इसमें होता ही नहीं है। लेकिन इसमें या तो ऊर्जा अवशोषित होगा या तो ऊर्जा उत्सर्जित होगा, या तो ऊर्जा बाहर निकलेगा या ऊर्जा देना पड़ेगा। इसमें ऊर्जा की बात होती है। तो ये रहा भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन में स्पेशली आपको जलना, कोई चीज़ जब जलता है तो वहाँ पे रासायनिक परिवर्तन देखने को मिलता है आपको, और जब कोई चीज़ सड़ जाता है तो वहाँ पर भी आपको भौतिक परिवर्तन दे, रासायनिक परिवर्तन देखने को मिलता है। दहन, जो कि जलना का ही दूसरा रूप मैंने दिया है, ऑक्सीजन से जहाँ कॉम्बिनेशन कर करके कोई भी चीज़ जो है ऑक्साइड बनाने लग जाता है तो दहन होता है, तो ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है। इसका एग्जाम्पल मैंने दिया है, जैसे खाना का पचना, खाना का पकना, फल का पकना, दूध से दही का बनना, लोहे में जंग का लगना, इसमें कोई भी एक ऐसा नहीं है जो वापस अपने रूप में आ जाए। तो ये सभी के सभी जो है रासायनिक परिवर्तन है। अब थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया को, तो रासायनिक परिवर्तन जहाँ होता है वहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया देखने को मिलता है। आप या दूसरे सेंस में ये कह सकते हैं कि हर एक रासायनिक परिवर्तन जो है एक रासायनिक अभिक्रिया को रिप्रेजेंट करता है। हर एक रासायनिक परिवर्तन रासायनिक अभिक्रिया को रिप्रेजेंट करता है। और रासायनिक परिवर्तन को हमने परिभाषित करके बता दिया। एक ऐसा परिवर्तन जिसमें नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण होता है उसे रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। एक ऐसा परिवर्तन जिसमें नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण नहीं होता है उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं। ये अस्थायी होता है, ये अस्थायी होता है, ये उत्क्रमणीय होता है, ये अनुत्क्रमणीय होता है। इसमें ऊर्जा की हानि या लाभ की बात बहुत कम देखने को मिलती है, जबकि यहाँ ऊर्जा की हानि या लाभ होती है। अब आइए, तो रासायनिक अभिक्रिया क्या है, थोड़ा सा यहाँ पे समझने की ज़रूरत है। रासायनिक यानी कि केमिकल, केमिकल शब्द किसको रिप्रेजेंट, एक तरीके से एक मैटर को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि हर एक मैटर जो है किसी न किसी परमाणु या अणु का बना होता है, इसको हम केमिकल कह सकते हैं। तो केमिकल आपस में क्या करेगा, केमिकल अभिक्रिया यानी कि रासायनिक जो अभिक्रिया है, इसको थोड़ा सा अंग्रेजी टर्म से समझें, रिएक्शन।
जब भी कोई एक्शन होता है वहाँ पे रिएक्शन देखने को मिलता है। फॉर एग्जांपल हम आपको थप्पड़ लेके मारेंगे, कुछ तो आप करोगे ना, तो जो भी जो भी मूवमेंट, जो भी प्रतिक्रिया आपकी होगी वो एक रिएक्शन होगा। तो पदार्थों में इसी तरह की जो प्रतिक्रिया होती है, जब एक पदार्थ दूसरे पदार्थ के प्रति जो प्रतिक्रिया दिखाता है या एक पदार्थ में जो अपने आप में जो परिवर्तन होता है, इससे जो एक नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण होता है, उसी को हम रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। अगर हम इसको परिभाषित करना चाहें तो इसको हम ऐसे परिभाषित कर सकते हैं कि जब एक पदार्थ या एक से या जब एक पदार्थ या एक पदार्थ दूसरे पदार्थ से मिलकर एक नए गुण वाले पदार्थ या एक से अधिक गुण वाले पदार्थ का निर्माण करते हैं तो इसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। फिर से मैं बता देना चाहूँगा कि जब एक पदार्थ जब एक पदार्थ एक से अधिक नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण कर देता है या एक पदार्थ दूसरे पदार्थ से मिलकर के एक या एक से अधिक नए गुण वाले पदार्थ का निर्माण करता है तो इसे क्या कहते हैं? रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। रासायनिक अभिक्रिया में जो पदार्थ भाग लेता है उसे अभिकारक कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ए भाग लिया, इससे क्या बना? बी और सी बना। तो यहाँ ए जो है वो अभिकारक है, बी और सी जो है वो उत्पाद है। कहा कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक कहते हैं और रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बनने वाले पदार्थ को उत्पाद कहते हैं। जैसे अगर आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो बेहतर रहेगा। खैर, एग्जाम्पल के तौर पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये दोनों मिलके बनाता है वाटर। तो यहाँ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन रिएक्शन में भाग ले रहा है, यही वो दोनों पदार्थ हैं जो मिल रहे हैं। तो ये दोनों पदार्थ मिल करके वाटर बना रहा है, तो इसको हम कहेंगे रिएक्टेंट यानी कि अभिकारक। और वाटर बन रहा है, यह अभिक्रिया के फलस्वरूप बन रहा है, इसको कहेंगे उत्पाद यानी कि प्रोडक्ट्स, है ना। उसी तरीके से मैग्नीशियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करके बनाता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यहाँ मैग्नीशियम और ऑक्सीजन अभिकारक है और मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या है, उत्पाद है। मुझे लगता है कि बात आपको समझ में आ गई होगी कि अभिकारक और उत्पाद क्या है। और एक चीज़ आपको जानना चाहिए, तो वैसे वो सारे ऑब्जर्वेशंस जो आपको रासायनिक अभिक्रिया के देखने पर मिलते हैं उनको रासायनिक अभिक्रियाओं की विशेषताएं या अभिलक्षण कहते हैं। आइए वो देखते हैं कि कौन-कौन है। अच्छा, यहाँ तो लिखा हुआ है अवस्था में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, ताप में परिवर्तन, गैस का निष्कासन या उत्सर्जन और अवक्षेपण का निर्माण, ये सभी के सभी जो है रासायनिक अभिक्रिया की विशेषताएं हैं। मतलब जब भी कोई रासायनिक अभिक्रिया होगी तो ये सारी चीज़ें, इनमें से कोई ना कोई चीज़ जो है, इनमें से कोई ना कोई घटना जो है आपको देखने को अवश्य मिलेगा या बहुत सारी घटना इसमें देखने को मिल सकती है। हम अब हमको लगता है कि इनको थोड़ा हमें डिटेल से पढ़ना चाहिए, क्या ये कहना चाहता है। और आप अगर एन सी ई आर टी पढ़ेंगे तो जितने भी उसमें रिएक्टिविटी जो दिए गए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये सब वो सभी एक्टिविटी जो है एक्चुअली इसी को रिप्रेजेंट करता है। तो आइए हम देखते हैं। जैसे अगर आपने अमोनिया के बारे में सुना होगा तो ये गैस होता है। और बता देना चाहूँगा, रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक और उत्पाद को जो है रिप्रेजेंट करने के लिए, अच्छा चलिए अभी तो अब फार्मूला ठीक है, फार्मूला तो आप जानते होंगे ना, नहीं जानते हैं अगर आपको फार्मूला बनाने में प्रॉब्लम है, जैसे कि अमोनिया का फार्मूला एन एच थ्री ये कैसे आया, तो आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हो, इस पर भी मैं एक अलग वीडियो बना सकता हूँ। जैसे अमोनिया, तो अभिकारक या उत्पाद को वह किस भौतिक अवस्था में है उसके लिए जो है भौतिक अवस्था का, भौतिक अवस्था के सिंबल का भी मतलब इस्तेमाल किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर सॉलिड है, ठोस है, तो एस ब्रैकेट में दिया जाएगा, अगर चे लिक्विड है तो एल दिया जाएगा ब्रैकेट में, अगर गैस है तो ब्रैकेट में जी दिया जाएगा। अगर कोई मतलब ठोस है वो जल में घुला हुआ है, जैसे चीनी, नमक वगैरह जो घुला हुआ होता है, तो उसको हम कहेंगे एक्वस, यानी कि जलीय विलयन, ए क्यू, यानी जल में कोई चीज़ जब घुला हुआ हो तो उसको ए क्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे कि अगर हम लिख दें शुगर ब्रैकेट में ए क्यू, इसका मतलब चीनी जो है पानी में घुला हुआ है, तो हालांकि इसका हम फार्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं और ब्रैकेट में ए क्यू, इसका मतलब ये जो है पानी में घुला हुआ है। और गैस के लिए जी, लिक्विड के लिए एल और सॉलिड के लिए एस। तो आइए देखते हैं, अमोनिया गैस है और हाइड्रोजन क्लोराइड, ये भी एक गैस, और जब ये लिक्विड स्टेट में आएगा, मतलब जब ये जल में घुल जाएगा, तब ये अम्ल का काम करेगा, तो हम इसको बोलेंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अब ये गैसियस फॉर्म में है तो इसको पढ़ेंगे हाइड्रोजन क्लोराइड। ये दोनों मिलके बनाता है N H four C L, ammonium chloride, इसको नौसादर भी कहते हैं, अमोनियम क्लोराइड। तो ये सॉलिड होता है। तो आप गौर से देखो, दो गैसियस सब्सटेंस, दो गैसियस पदार्थ मिलकर के बना रहे हैं अमोनियम क्लोराइड, और अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड solid है, ठोस है। तो दो गैस के मिलने से क्या बना, एक ठोस पदार्थ मिला, ठोस पदार्थ बना। तो क्या किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये, अवस्था में परिवर्तन को रिप्रेजेंट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? यहाँ ये गैसियस स्टेट में है और यहाँ पे ये सॉलिड स्टेट में है। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, आप साजिद सर के साथ जुड़े हुए हो तो आपको किसी तरह की, किसी प्रकार की किसी चिंता की ज़रूरत नहीं है। टेंशन नॉट, मेंशन नॉट. अगर आपको ये परेशानी हो रही है कि N H four C L कहाँ से आया फार्मूला, तो आपको समझना चाहिए कि अमोनियम, अमोनियम पर एक प्लस चार्ज होता है और क्लोराइड में एक नेगेटिव चार्ज होता है, दोनों की वैलेंसी एक हो जाती है, इसलिए दोनों की वैलेंसी एक होगी, तो इसलिए फार्मूला जो है N H four C L लिखा गया। हमने कहा कि अगर आपको परेशानी होती है फार्मूला बनाने में तो आप हमें कमेंट्स करके बताओ, मैं उस पर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। आइए हम दूसरा देखते हैं, रंग में परिवर्तन। रंग में परिवर्तन का भी उसमें दिया हुआ है। उसमें एक एक्टिविटी 1.2 अगर आप देखोगे तो उसमें लिखा हुआ है कि लेड नाइट्रेट का घोल P B N O three का होल टू, जैसे ये फार्मूला कैसे आया P B N O three का होल टू, यहाँ थ्री क्यों नहीं आया, फोर क्यों नहीं आया, तो वो उसी की बात मैं कर रहा हूँ। कहा कि लेड नाइट्रेट का घोल, घोल का मतलब ये जल में घुला हुआ है। कहा कि उसमें आप पोटेशियम आयोडाइड का घोल मिलाओ। भैया दो घोल है, क्या है, दो घोल है ये। कहा कि इनको मिलाओ आप, कहा कि पोटेशियम नाइट्रेट में अमोनियम पोटेशियम आयोडाइड का घोल मिलाइए, तो इससे आपको मिलता है लेड आयोडाइड का सॉलिड सब्सटेंस, और ये होता है येलो कलर का प्रीसिपिटेट। प्रीसिपिटेट क्या होता है इस पर भी चर्चा करेंगे अभी, फिलहाल हम दूसरी चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। और पोटेशियम नाइट्रेट, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो ये दो घोल है ये रंगहीन है। जब इन दोनों को मिलाया गया तो यहाँ पे एक पीला कलर का जो है, येलो कलर का जो है, एक प्रीसिपिटेट, एक सॉलिड सब्सटेंस जो है प्राप्त हुआ, ठोस। तो यहाँ पे ये रंगहीन है और यहाँ पे ये येलो है, तो रंग में परिवर्तन हुआ कि नहीं हुआ। और एक एग्जाम्पल है आपके सिलेबस में ही है, एनसीईआरटी में ही है, कि अगर आप कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन मतलब घोल में, अगर आप Fe को डालते हो, लोहा को डालते हो, तो क्या होता है, आपको मिलता है FeSO4 plus copper अलग हो जाता है। पहले ये विलयन आपको ब्लू कलर का दिखेगा और उसके बाद ये कलर हल्का आपको ग्रीन कलर का दिखेगा। तो पहले क्या था, ब्लू था, और बाद में क्या हो गया, ग्रीन हो गया। तो कैसा परिवर्तन है, रंग में परिवर्तन देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से ताप में परिवर्तन, आप चूना ले लो, कैल्शियम ऑक्साइड, इसमें आप वाटर को डालो, आपको बन जाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अभी मैं फार्मूला के रूप में रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगर आप बोलोगे तो मैं इस तरीके से लिख सकता था, कैल्शियम ऑक्साइड प्लस वाटर, उसके बाद बनेगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो जब ये होता है तो इसमें आपको, आपको एनर्जी भी रिलीज़ होता है। अगर आपने कभी लाइफ में देखा भी हो सकता है कि जो हम लोग सफ़ेदी करने के लिए चूना लाते हैं, उस चूना में जब पानी डालोगे तो ऐसे लगेगा कुछ आग सा निकल रहा है। जी सर, तो वहाँ पे आप एनर्जी, आपका एनर्जी बाहर निकल रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है, ताप में परिवर्तन हो रहा है। इसी तरीके से अगर आप एक कैल्शियम कार्बोनेट पत्थर है ना, इसको जब आप तोड़ोगे, इसमें जब आप हीट दोगे, तब ये बनेगा कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। जी सर, तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, आप यहाँ पे हीट दे रहे हो, वहाँ पे हीट निकल रहा है, एनर्जी निकल रहा है, यहाँ पे एनर्जी दे रहे हो, तो ताप में परिवर्तन हो रहा है ना। जी सर। उसके बाद है गैस का निष्कासन। तो आप यहाँ भी देख सकते हो कि यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट टूटा तो यहाँ गैस बाहर निकला है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस। लेकिन एक बेहतर एग्जांपल दिखा देता हूँ मैं आपको, आपके सिलेबस से ही रिलेटेड।
आपके सिलेबस में एक है एग्जांपल है कि जैसे कि कहा कि जिंक का दाना ले लीजिए, उसमें आप हाइड्रोक्लोरिक एसिड या सल्फ्यूरिक एसिड डालिए तो Z N C L two बनेगा और हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित होता है। ये तीर का निशान, अगर कोई गैस निकल रहा हो तो तीर का निशान ऊपर, अगर कोई अवक्षेप बन रहा है, प्रीसिपिटेट बन रहा है, अभी इस पर चर्चा करेंगे आगे, तो उसमें डाउनवर्ड जो है साइन दिखाया जाता है तीर का। उसी तरीके से अगर जिंक में सल्फ्यूरिक एसिड डालते हो आप तो बनता है Z N S O four plus H two. तो यहाँ भी गैस बाहर निकल रहा है, तो वही तो वो कह रहा है कि गैस का निष्कासन हो सकता है जब कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है। अवक्षेपण का निर्माण अभी आपने देखा था कि जो लेड आयोडाइड था वो पीला कलर का, वो एक अवक्षेप था। अवक्षेप कहा कि एक ऐसा पदार्थ है जो विलयन में जो है और विलय होता है, ये घुलता नहीं है। जी सर, एग्जाम्पल के तौर पर एक और मैं दिखा दूं, जैसे कहता है कि बेरियम क्लोराइड का आप एक घोल ले लो, यानी कि ये क्या है, इसमें ये घोल है, रंगहीन है सर, इसमें आप N A two S O four, ये भी रंगहीन है, इसमें दोनों को मिलाओगे तो आपको बनेगा बी एस ओ फोर का सॉलिड सब्सटेंस, मतलब <clears throat> और बनेगा एन ए सी एल। और मैं आपको बताऊं कि लोग ठगे भी बहुत जाते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक तरीका पानी दिखेगा, ये एक तरह का पानी, म-, यहाँ पे तो ये बेरियम सल्फेट है, ये श्वेत कलर का होता है। आपको जो इससे पहले दिख-, बताए थे, अच्छा उसको मैं बता देना चाहता हूँ किस तरीके से हमको जादूगर एक ठग लेता है साइंस का इस्तेमाल करके। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आ, हमारे पास था लेड नाइट्रेट, तो ये रंगहीन है, एक तरह का पानी, पानी जैसा दिखेगा। उसके बाद ये पोटेशियम आयोडाइड है, और ये क्या है, ये भी रंगहीन है। तो वो क्या करता है कि आपको दिखाता है कि देखो भाई ये दो गिलास में दो पानी है, वो दोनों गिलास को मिला देता है, दोनों पानी को मिला देता है, और फिर वो अपना एक अंतर मंतर जादू जंतर एक दो तीन अरगट की मसान मरगट की मसान जहाँ लगाऊँ वहाँ लगे कमर में चच्छू, और आप देखते हो कि वहाँ पे पानी में जो है लेड आयोडाइड का जो है सॉलिड सब्सटेंस मिल गया। आप कहते हैं अरे क्या हो गया भाई, मतलब सच में जादू हो गया, गजब हो गया। दो मतलब पानी को मिलाया और वहाँ पे जो है पीला पीला कलर का जो है पत्थर बन गया। अरे भैया वो कुछ नहीं बना, लेड आयोडाइड बन गया, येलो प्रेसिपिटेट बन गया ना, पीला अवक्षेप बन गया। आपको वो ठग के चला गया। पूरा साइंस का खेल था, लेकिन आपको लगा कि वो मसान का वो हड्डी वगैरह क्या क्या दिखाया और आपको लगा कि पूरा जादू हो रहा है। तो ठीक है, इसको देखिए।